नमस्कार आप दिखरे नीशन न्यूज मैं हूँ आपके साथ रितिक बिहार में नई सरकार का गठन हो गया है एंड ये की सरकार है लेकिन नितीश कुमार की जो कारेकाल अभी फिर से स्टार्ट हुई है इसके कुछ ही महीनों बाद अरुनाचल प्रदेश में जदियू के ही हमारे साथ आज बात करेंगे आरजेडी के प्रवक्ता मृत्यूंज ये तिवारी हमारे साथ मौजूद है उनसे ही हम जानते हैं किस तरफ का ये इशारा है जदियू के छे विधायक साथ विधायक में सरुनाचल में 6 विधायक जो है वो बीजेपी में मिल गये हैं जाकर कि क्यरकि city अनिडीयक संकार अधिवक्ता में जब जडीव के ही विधायक किस तरह जटकादेरे नितीशकमार को बीजेपी में जाकी मिल रहा है किस तरह विशारा कर रहे है है मारे सारओ है कि जेडीयु को बरबाद बीजेपी करेगी अभी फीजेपी के राज्जी के दोनों सीम जाकर आदरनी परधान मंतरी जी से ग्री मंतरी जी से मिलकर आई थे हमित्सा जी से और इसके बाद वहां और नाचल में जिस तरह से अपने सहयोगियों के साथ घात किया सहयोगियों को ही उन्होंने धोका दिया उन्हीं के जेडियू के एमेले को अपने पाले में बीजेपी ने सामिल करा कर यह संकेत यह संदेश दे दिया अदर नितीज जी को कि अब आप खतम आपकी पार्टी खतम बिहार में भी हम आपकी पार्टी के साथ यही करेंगे अब नितीज कुमार जी को सचेत हो जाना चाहिए समल जाना चाहिए यह बीजेपी का तो यहीं चेहरा है मद्यप्रदेश में आप लोगों ने देखा करनाटक में देखा इसके बाद भी नितीश कुमार जी के कुर्सी की मजबूरी के कारण अगर उनके साथ हैं तो फिर नितीश जी को मुवारक हो अगर अब साहस दिखाएं अगर दोस्ती का हाथ तो हम उनका स्वागत करते हैं यह सब तो देखिए दोस्ती का हाथ और शिवानन तिवारी खुद कर रहे हैं सेनियर लीडर हैं हमारे पार्टी के लेकिन अब जो भी बातें होगी वो अब दूद का जला हुआ मठा भी फूख कर पीता है अब आदन नितीश कुमार जी की विश्वस्नियता पर लोगों को संदे होता है कब किधर चले जाएं इसलिए वो ठीक है पले वो वहां से बाहर निकलें इसके बाद हमारे पार्टी का नित्रित इस पर अब दूख करेगा वो नित्रित का भी से है ये परवक्ता कभी से नहीं है तो मृत उख्या नित्रित इवारी का कहना है और जडीडी के परवक्ता है उनका कहना है कि बी जेपी जो है वो जदियो को एक तरीके से बरबाद करके छोड़ेगे लेकिन अरुनाचल प्रदेश म चैने बाग।